Welcome my very very precious Aries. कैसे हैं आप सब Aries? I really do hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे स्टेट ऑफ माइंड में होंगे। एंड I pray कि आपकी कमिंग डेज बहुत ही अच्छे गुजरें और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आएँ आपकी लाइफ में और बहुत सारी हैप्पीनेस आए, आप लोग खुश रहें aries. और ये जो आपकी रीडिंग है ये आपकी बोनस रीडिंग है October और November की। मतलब कि हम कुछ एनर्जीज जानने की कोशिश करेंगे, October की एनर्जीज, थोड़ी बहुत November की एनर्जीज। और इस वीडियो में सबसे पहले हम आपकी ओवरऑल लाइफ की Prediction करेंगे और सेकेंड हाफ में हम Guidance देखेंगे और मैसेजेस देखेंगे, क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना ज़रूरी कमिंग डेज के लिए। ओके aries, आपके October की ऑलरेडी तीन वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आपने देखे हैं या नहीं? अम, आपके October की लव रीडिंग मैं अपलोड कर चुकी हूँ, October की ओवरऑल लाइफ की Prediction अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें हमने Guidance देखी थी, ब्लॉकेजेस देखे थे, बहुत ही अच्छी वीडियो थी, प्लीज़ जाके देखिए। अच्छी सेंस में थी कि हमने बहुत सारी इंसाइट्स को, एस्पेक्ट्स को लाइफ के उस वीडियो में डिस्कस किया था। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपको लिंक दे दूँगी। और शुरू करते हैं। एक चीज़ का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा, मैं चाहती हूँ कि आप माइंडफुल रहें जब आप टैरो रीडिंग देखें। तो कोई भी, चाहे ये देख रहे हैं चाहे कोई भी tarotreading देखें, देख रहे हैं, ये जनरलाइज मैसेजेस होते हैं, मतलब कि बहुत सारी एनर्जीज़ में हम एक साथ टैप इन करने की कोशिश करते हैं। तो इस केस में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि अगर आप किसी मैसेज से रिलेट नहीं कर रहे हैं तो उस मैसेज को उन लोगों के लिए छोड़ दीजिए जिन लोगों के लिए वो मैसेज है। Only take what resonates. Okay, तो शुरू करते हैं Aries. Let's see, we have Knight of Wands. Knight of Wands आपकी एनर्जी है, आप पूरी अपनी एनर्जी अपने पावर में स्टैंड करते हुए दिख रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि लाइफ में जो भी अप्स एंड डाउन्स आ रहे हैं, उतार या चढ़ाव आ रहे हैं, आप सबको फेस करने के लिए रेडी हैं। आप बहुत ही स्ट्रांगली, बहुत ही स्ट्रांगली आप अपने रास्ते पे आगे बढ़ रहे हैं। जो भी चीज़ आप करने की कोशिश कर रहे हैं उसे आप पूरे स्ट्रेंथ के साथ में कर रहे हैं। बहुत ही प्यारी आपकी एम्पावरिंग एनर्जी aries इस टाइम पे दिख रही है। तो एनर्जीज इतनी ज़्यादा पॉजिटिव हैं आपकी, ये बहुत अच्छा समय है कि आप, अ, उन चीज़ों को करें जो चीज़ें आपको पहले मुश्किल लगती थी, अब नहीं लगेंगी। There is something about your energy Aries, आपकी एनर्जी में एक स्ट्रेंथ दिख रही है, एम्पावरमेंट दिख रहा है। तो कुछ भी चीज़ आपके लिए मुश्किल नहीं लग रही है, कुछ भी आप कर सकते हैं, कितने भी बड़े आप ड्रीम्स देख सकते हैं, because again आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा एम्पावरिंग है। At the same time Knight of Wands आया है जो कि ये बता रहा है कि जिस रास्ते पे आप चल रहे हैं, जिस रास्ते पे आप चल रहे हैं, जो रास्ता आपका करियर का है या फिर सेल्फ ग्रोथ का है या फिर जिस रास्ते पे जाके आपको अबंडेंस मिलेगा, ग्रोथ मिलेगी <laughs> उस रास्ते पे, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती हैं पर बिल्कुल भी डरना नहीं है। रास्ता थोड़ा सा मुश्किल लग सकता है बट यही रास्ता आपको अबंडेंस की तरफ लेके जाएगा, तो कीप गोइंग। ये उन लोगों के लिए मैसेज है जो किसी चीज़ में मेहनत कर रहे हैं, किसी चीज़ को अचीव करने में, और कमिंग डेज़ में कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, टेम्प्रेरी रहेंगी, बहुत ज़्यादा दिल पे नहीं लेना इन सब चीज़ों को। सही जा रहे हो आप, जस्ट कीप गोइंग, ओके। उसके बाद में यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है। Three of cups, um, right away बता रहा है कि कुछ यहाँ पे अच्छा टाइम आप स्पेंड कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, रिलेटिव्स के साथ, कलीग्स के साथ। कोई पार्टी हो सकती है, कोई गेट टुगेदर हो सकता है, किसी की शादी हो सकती है। I don't know, you are just having fun which is a good thing, right. तो थोड़े से रिलैक्स, um, हो रहे हो आप अगले कुछ दिनों में। कुछ ऐसे इवेंट्स आपकी लाइफ में होंगे कि आप काम से थोड़ा सा ब्रेक लोगे या फिर जो भी स्ट्रेसफुल चल रहा है लाइफ से उससे आप एक ब्रेक लोगे और बहुत ही अच्छा टाइम है जो आप सेलिब्रेट करते हुए दिख रहे हो। अब हमारे aries की लाइफ में डेविल दिख रहे हैं। ओ <laughs> तो डेविल क्यों दिख रहे हैं? हम्म, डेविल की एनर्जी, इस एनर्जी ने आपको पकड़ लिया है बहुत अच्छे से और इस एनर्जी से हमें बाहर निकलने की ज़रूरत है थोड़ा aries. अब यहाँ पे डेविल क्यों आया है? डेविल आने के मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, जिसमें से मैं आपको कुछ रीज़न बताती हूँ जो कि हम पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। आ, यहाँ पे जब आप इस टाइप की रीडिंग में जब डेविल आता है, जब हम आपकी ओवरऑल लाइफ की Prediction करते हैं, तो डेविल सेल्फ सेबोटाज बताता है, मतलब हमारी खुद की हैबिट्स हमें हार्म कर रही हैं। तो थोड़ा सा आपको माइंडफुल रहना है कि आप ऐसा क्या कर रहे हो जो आपकी खुद की लाइफ को हार्म कर रहा है। मतलब कि अगर छोटी-छोटी चीज़ें भी हो सकती हैं, ये ज़रूरी नहीं है कोई डेमोनिक एनर्जी है आपकी लाइफ में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। It's more like कि आपकी खुद की हैबिट्स हैं जो शायद से इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही हैं आपकी लाइफ में। जैसे कि आप प्रोकैस्टिनेट कर रहे हो, लेजीनेस दिखा रहे हो, आपको पता है कि कुछ दिनों बाद आपकी एग्ज़ाम है, आपको पढ़ाई करना चाहिए, बट आप पूरा टाइम इंटरनेट पे हो, राइट। um, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। अब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है एग्ज़ाम का, बट एग्ज़ाम ज़रूरी नहीं है। डेविल एनर्जी ऐसा हो सकता है कि जैसे आपको पता है कि आपको बहुत ज़्यादा जंक फूड नहीं खाना चाहिए, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, फिर भी आप जंक फूड खा रहे हो, बाहर का खाना खा रहे हो, आपको पता है कि वो चीज़ आपके लिए अच्छी नहीं है। उसके बाद, अम, you know, आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो आपको नहीं करना है, कुछ कुछ टॉक्सिक, अ, बिहेवियर है आपका, कुछ हैबिट है टॉक्सिक। हो सकता है आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हो, हो सकता है आप कोई सब्सटेंस कंज्यूम कर रहे हो जो आपको नहीं करना चाहिए, आपका लेजीनेस हो सकता है, आपकी नेगेटिव थिंकिंग हो सकती है, और बहुत ही, अ, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ये होती जा रही है एनर्जी, तो थोड़ा सा इस पर बैलेंस लाइए या फिर कंट्रोल लाइए, ओके।
स्पेशली अपने टाइम को लेके। अगर आप अपना टाइम गलत जगह लगा रहे हो या अपनी एनर्जी गलत जगह लगा रहे हो, आपको पता है कि आपको अपने काम पे अभी फोकस करना है, फिर भी आप अपने काम पे फोकस नहीं कर रहे हो, तो ये डेविल एनर्जी है, because ये सेल्फ सेबोटाज बताती है, खुद से खुद को हार्म करना। At the same time devil ये भी बता रहा है कि किसी की बातों में आके कोई गलत काम मत करिएगा। मुझे आप पे पूरा भरोसा है कि आप कोई गलत काम नहीं करेंगे, <laughs> बट ये बताना ज़रूरी है क्योंकि मैसेज आपके लिए ऐसा आया है। ओके, कोई भी हमें गलत काम नहीं करना है, किसी भी ग्रीड में या लालच में नहीं पड़ना है। स्पेशली अगर आप, अ, शेयर मार्केट करते हो तो बहुत ही माइंडफुली करिए। मैं आपको बिल्कुल भी डरा रही नहीं रही हूँ, it's like कि रेकलेस डिसीजन ना लीजिए, केयरलेस डिसीजन नहीं लेना है। अ, जो भी डिसीज़न आप सोच समझ के अपने दिमाग को यूज़ करके कॉन्शियसली ले रहे हो उसमें कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट यहाँ पे डेविल एनर्जी अनकॉन्शियस बिहेवियर बता रही है कि हमें पता है कि ये हमें नहीं करना चाहिए, फिर भी हम कर रहे हैं। ओके, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और ये फोर ऑफ पेंटिकल आया because आप इस डेविल एनर्जी को छोड़ नहीं रहे हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी बात, अ, यहाँ पे ये दिख रही है कि जो ये दोनों कार्ड्स हैं ये कई बार, अ, हमारी मनी को लेके जो हमारे बिलीफ सिस्टम है उनको भी बताते हैं, because यहाँ पे भी आप डॉलर साइन देखोगे, यहाँ पे भी आप पेंटिकल देखोगे, तो ये दोनों कार्ड ये भी बता रहे हैं कि अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऐसी मेंटालिटी है कि पैसे कमाना मुश्किल है या फिर, अ, पैसों की बहुत कमी है लाइफ में, पैसे नहीं मिलेंगे और आप पैसे पकड़ के रखने की कोशिश कर रहे हो, it's more like कि कहीं, कहीं से आपको दस हज़ार रुपये मिले और आपने सोचा कि मुझे, अम, मुझे कहीं भी ये पैसे खर्च नहीं करने चाहिए because मैंने खर्च कर दिए तो मेरे पास पैसे नहीं। ये स्कैरसिटी, स्कैरसिटी बोलते हैं राइट, वो माइंडसेट होता है कि सब चीज़ को पकड़ के रख लो क्योंकि ये चीज़ बाद में नहीं मिलेगी। तो ऐसा नहीं करना है, मनी को भी फ्लो होने दीजिए, आराम से अपनी ज़िंदगी, अ, जीने की कोशिश करिए, अ, इस बिलीफ सिस्टम से निकलिए कि पैसे कमाना मुश्किल है। ओके, हाँ, तो ये एक और साइड नोट था कुछ लोगों के लिए। अब उसके बाद सेवन ऑफ कप्स दिख रहा है और मैजिशियन दिख रहा है। ओके, सबसे पहले तो अपने मैनिफेस्टेशन में बहुत ज़्यादा क्लियर रहिएगा अगले कुछ दिनों में कि क्या आपको मैनिफेस्ट करना है। स्पेशली अगर आप अपनी ज़िंदगी ऐसे जी रहे हैं, you are just going with the flow के लाइफ में जो आ रहा है वो कर लिया, जो अपॉर्चुनिटी मिल गई वो अपॉर्चुनिटी ले ली और ये सोचा कि किस्मत में जो होगा वो हो जाएगा, इस मेंटालिटी में आपको नहीं रहना है। यहाँ पे लाइफ आपको एक डिसीज़न लेने को बोल रही है और एक पाथ चूज़ करने को बोल रही है। aries, अगले कुछ दिनों में आप, अम, आपके सामने स्पेशली आपके लाइफ के किसी एस्पेक्ट में ऐसी चीज़ें होंगी कि आपको एक डिसीज़न लेना पड़ेगा। It's more like कि आप, क्योंकि आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हुए दिख रहे हो, आपकी एनर्जी स्कैटर्ड दिख रही है, मतलब आपकी एनर्जी, अम, एक साथ आप बहुत सारी चीज़ें ठीक क्या तो करने की कोशिश कर रहे हो या फिर एक साथ आप बहुत सारे काम करने की कोशिश कर रहे हो, और अगर आप इतनी सारी जगलिंग करोगे तो आपको बहुत ही ओवरवेलमिंग लग सकता है। मतलब कि, अ, यहाँ पे कुछ कन्फ्यूजन चल रहा है और कन्फ्यूजन के कारण आपका मैनिफेस्टेशन आ नहीं पा रहा है। तो एक जगह मतलब कि अगर आप मैनिफेस्ट करने, फॉर से अगर आप पैसे मैनिफेस्ट करने की कोशिश, कोई जॉब मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो तो उस जॉब को मैनिफेस्ट करने पे अपना फोकस करिए, प्लस फिफ्टी परसेंट फोकस अपना उस जॉब के लिए प्रिपरेशन पे लगाइए। अपने दिमाग को दस जगह नहीं भटकाना है कि हाँ हम मुझे करियर पे भी फोकस करना है, फिर मुझे अपनी लव लाइफ पे भी फोकस करना है, फिर मुझे अपने मेंटल हेल्थ पे भी फोकस करना है। आपको सारी चीज़ों में से एक चीज़ सिलेक्ट करनी है और उस पर अपना सबसे ज़्यादा फोकस लगाना है। aries, आप समझ रहे हो? शायद मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाई, तो let me try again. It's like कि आप की लाइफ में आपको डिसाइड करना है कि लाइफ के मेरे इस फेज़ में अभी सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है। क्या मैं ऐसे फेज़ में हूँ जहाँ पे करियर सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो अपना पूरा फोकस करियर पे दें। कहीं पे अगर आप लाइफ के ऐसे स्टेज में हैं जहाँ पे आपको मेंटल हेल्थ आपकी परेशान कर रही है, आप फियर बेस्ड एनर्जी में हैं, एनजाइटी में हैं, या फिर थोड़ा सा डिप्रेसिंग लग रहा है, सैड फील हो रहा है, तो अपना मेंटल स्टेट पहले सुधारने की कोशिश करें। अब अगेन इसका मतलब ये नहीं कि आप बाकी चीज़ों पे फोकस ना करें, बट एक अपनी लाइफ का एक पार्ट है उसे सॉल्व करने पे या फिर उसे बेटर करने पे अपना पूरा ध्यान लगाएं। मतलब आपका सेवेंटी परसेंट ऑफ the time उस चीज़ में जाना चाहिए जो अभी की लाइफ की स्टेज में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन से निकलिए because आप कंफ्यूज हो रहे हैं। एक रास्ता चूज़ करिए, दिमाग में क्लियर रहिए कि मुझे क्या करना है और फिर उस चीज़ को मैनिफेस्ट करिए। मैनिफेस्टेशन के हिसाब से भी आपकी एनर्जी कमिंग डेज में बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। ये एक बहुत अच्छा टाइम है जब आप किसी चीज़ के लिए इंटेंशन सेट करें, मैनिफेस्ट करने की कोशिश करें, अफर्मेशंस बोलें, अपनी ग्रैटिट्यूड बोलें अपना, because यहाँ पे मैजिशियन है और यहाँ पे नाइट ऑफ वांड्स है, दोनों आपकी जो एनर्जी है वो ऐसी एनर्जी है जो आपको हेल्प करेगी लाइफ में ग्रो करने के लिए और आगे बढ़ने के लिए। मतलब एनर्जीज आपके फेवर में है, अगर आप थोड़ा भी एफर्ट लगाओगे तो बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हो आप। और ये एक्शन लेने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, प्लस मैनिफेस्टेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी है। ओके, सेल्फ सेबोटाज से थोड़ा सा बचना है, राइट। उसके बाद में हमारे पास व्हील ऑफ फॉर्च्यून है। ऊ, तो राइट अवे सिंपल सा मैसेज है, बहुत ही सिंपल सा मैसेज है। आपकी डेस्टिनी आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लेके आ रही है। <laughs> Simple message. Wheel of fortune के साथ सन है, मतलब कि व्हील ऑफ फॉर्च्यून को अगर हम साउथ एशियन कंट्रीज़ में व्हील ऑफ फॉर्च्यून को भाग्य परिवर्तन का कार्ड कहा जाता है। मतलब कि ये जब व्हील घूमती है ये पॉजिटिव घूमती है और लाइफ में कुछ पॉजिटिव होता है। और इस कार्ड को कंपनी किया है द सन ने। सन हैप्पीनेस बताता है, पॉजिटिविटी बताता है लाइफ में। एनीवेज, um, यहाँ पे um, लग रहा है कि कुछ चीज़ें तो अपने आप ही अच्छी आपके लिए मैनिफेस्ट हो सकती है। तो कुछ छोटी या बड़ी खुशियाँ लाइफ में आते हुए दिख रही हैं। छोटी खुशी ये भी हो सकती है कि आप अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हो, लाइफ की छोटी छोटी चीज़ों को एंजॉय कर रहे हो, खुश हो अपनी लाइफ में, कंटेंट हो, पीसफुल हो, ये चीज़ हो सकती है। या फिर कुछ लोगों के लिए कुछ बड़ा भी हो सकता है। क्लेम दिस एनर्जी, ये बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है जो अपने आप बिना कुछ एफर्ट के आते हुए दिख रही है। तो अगर आप डेविल एनर्जी में रहेंगे तो भी ये एनर्जी आपको मिलेगी, बिकॉज ये डेस्टिनी आपको ऑफर कर रही है, राइट। उसके बाद में सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है और फोर ऑफ वांस की एनर्जी है। एक चीज़ आपको थोड़ा सा बॉदर करते हुए दिख रही है, वो चीज़ है लोगों का बिहेवियर। आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनकी वजह से आप ख़राब फील करें। आपकी लाइफ में कुछ लोग हो सकते हैं जो आपको कम वैल्यू दें या फिर आपको थोड़ा सा इग्नोर करें या फिर आपसे कुछ झूठ बोलें या फिर कुछ आपसे बातें छुपाएं। ये बहुत ही ज़्यादा पॉसिबल चांसेस हैं। अगेन इन सारी चीज़ों को पर्सनली नहीं लेना है आपको। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो लोग आपको वैल्यू नहीं कर रहे हैं, जो लोग आपसे चीज़ें छुपा रहे हैं, जो लोग आपसे झूठ बोल रहे हैं, एक थोड़ा सा डिस्टेंस उन लोगों से बनाएं अगर बना सकते हैं तो। परमानेंट डिस्टेंस की बात नहीं मैं कर रही हूँ, इट्स मोर लाइक कि यहाँ पे कोई स्नीकीनेस आपकी लाइफ में दिखाते दिखाते हुए दिख रहा है। इट्स मोर लाइक कि किसी के इंटेंशन थोड़े से स्नीकी दिख रहे हैं, थोड़े से गलत दिख रहे हैं आपके लिए। अगेन मैं ये नहीं बोलूँगी कि कोई पर्सन है जो आपको हार्म करना चाहता है, आपके साथ कुछ बहुत बुरा करना चाहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इट्स मोर लाइक कि कोई कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे छुपा रहा है, आपसे कुछ झूठ बोल रहा है, कोई आपसे जेलस है, या फिर अगर आप अपने सीक्रेट किसी इंसान, ऐसे इंसान को बता रहे हो जिस पर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हो, तो वो इंसान हो सकता है किसी और को जाके बता दे। तो इन सारी स्नीकी वाली स्नीकीनेस वाली एनर्जी से थोड़ा सा एक डिस्टेंस बना के रखिएगा aries, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ही माइंडफुल रहिए कि आप अपनी लाइफ की अच्छी चीज़ें और ख़राब चीज़ें दोनों चीज़ें किन लोगों से शेयर कर रहे हो, बिकॉज़ कई बार लोग जाने अनजाने जिंक्स कर देते हैं, नज़र लगा देते हैं हमारी पॉजिटिव चीज़ों को। वो जाने अनजाने होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि कोई इंसान बहुत बुरा है, इसने मुझे नज़र लगाई, ये मुझसे जलता है। ये बहुत ही इनसिक्योरिटी की फीलिंग्स हम सब में होती हैं और कभी-कभी वो बहुत ज़्यादा रीसर्फेस होने लगती हैं या सरफेस होने लगती हैं। तो बिल्कुल किसी को मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि किसी को ऐसी नज़र से देखो कि आदमी गलत है या इंसान गलत है या नफ़रत करने लगो उससे, बिल्कुल भी नहीं। आ, किसी और पर्सन की खुद की इनसिक्योरिटीज़ के कारण वो आपसे स्नीकीनेस दिखा रहा है आपकी तरफ। तो अगेन इस एनर्जी से थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिए। फोर ऑफ वांस की एनर्जी अगेन सेलिब्रेशन की एनर्जी है और ओ टेन ऑफ कप्स भी है उसके बाद में द हायरोफेंट है। ओके, तो यहाँ पे फोर ऑफ वांस है और टेन ऑफ कप्स है, दोनों कार्ड बहुत ही ज़्यादा इमोशनल फुलफिलमेंट बता रहे हैं। यहाँ पे आपकी फैमिली में हारमोनी दिख रही है, तो अगर फैमिली में कोई इश्यूज चल रहे थे या कोई छोटी मोटी परेशानी थी तो यहाँ पे आप लोग हारमोनी में दिख रहे हो। अगर फैमिली में कोई परेशानी नहीं थी तो आप फैमिली के साथ में बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हो। अगेन यहाँ पे अपने पेरेंट्स के साथ या अपने स्पाउस के साथ में चीज़ें बहुत अच्छी यहाँ पे दिख रही है। अगेन यहाँ पे फोर ऑफ वांस सेलिब्रेशन बता रहा है किसी टाइप का, जो हमने यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स से भी देखा था। तो अच्छा टाइम आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ स्पेंड करते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे the hierophant की एनर्जी है। The hierophant की एनर्जी राइट अवे ये बता रही है कि आपकी लाइफ में कोई मेंटोर फिगर आ रहा है या कोई टीचर फिगर आ रहा है, कोई गाइड आ रहा है या फिर ऑलरेडी है जो आपको लाइफ में ग्रो करने में हेल्प करेगा, या आपके टीचर हो सकते हैं जो आपको स्टडीज़ में हेल्प करे, या आपके कोई मेंटोर या गुरु हो सकते हैं जो आपको अच्छी बातें सिखाएं, कोई विजडम दे, ज्ञान दे और आपको लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करें या फिर आपकी परेशानियों से निकलने में हेल्प करें। Okay, what else we have? We have the Empress and we have Page of Wands. See, I tell you, okay, so मैं ये बता रही थी, मैंने एक वाटर ब्रेक लिया था। <laughs> सो, यहाँ पे एम्प्रेस है और एम्प्रेस क्या बताती है? एम्प्रेस किसी चीज़ की अपॉर्चुनिटी बताती है या फिर कोई चीज़ जन्म ले रही है, कोई नई चीज़ जन्म ले रही है, you are giving birth to something, उसकी एनर्जी को बताती है। मतलब कि आप यहाँ पे देखेंगे कि ये एम्प्रेस है और ये प्रेग्नेंट है, और प्रेगनेंसी यहाँ पे किसी नई चीज़ को बर्थ देना, उस चीज़ को डिपिक्ट कर रही है। ओके, जो चीज़ बहुत ज़्यादा अबंडेंस आपकी लाइफ में लेके आएगी या खुशियाँ लेके आएगी या फुलफिलमेंट लेके आएगी, जो सक्सेस लेके आएगी, पैसे लेके आएगी आपकी लाइफ में, I don't know. तो ऐसी को, कोई चीज़ बर्थ होने के लिए रेडी है, रेडी है मतलब आपकी डेस्टिनी की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से, जिसमें भी आप बिलीव रखते हैं, <laughs> ये सारी एनर्जीज आपको रेडी करके कुछ चीज़ दे रही है, उस चीज़ की तरफ आपको अपना पहला कदम रखना है। Aries, पेज ऑफ वांस अपने पैशन के टुवर्ड्स फर्स्ट स्टेप होता है। तो यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी है जिसकी तरफ आप पहला कदम लेते हुए दिख रहे हो अगले कुछ दिनों में। कुछ बड़ा भी हो सकता है, कोई छोटी भी चीज़ हो सकती है, बट यस, लाइफ आपको एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी देगी, जो अपॉर्चुनिटी किसी टाइप का अबंडेंस आपकी लाइफ में लेके आएगी। बट लाइफ आपको, लाइफ आपको लाइफ आपको फोर्स करेगी कि एटलीस्ट कोई एक्शन लो, अपना पहला कदम रखो, स्टार्ट करो इस चीज़ को, you know. और ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए कि ये चीज़ बहुत समय से हो सकता है, कुछ करने का दिमाग में चल रहा हो, कुछ बहुत ही छोटा सा हो सकता है कि मुझे जिम ज्वाइन करना है, या फिर कुछ बड़ा भी हो सकता है कि मुझे खुद का बिज़नेस शुरू करना है। बट ये चीज़ अब धीरे धीरे बहुत ज़्यादा एविडेंट होती जा रही है आपके कॉन्शियस में। मतलब कि पहले अगर आप थोड़ा सोच रहे थे इस बारे में तो अब आप ज़्यादा सोच रहे होंगे <laughs> because ये कंटिन्यूसली आपका इंट्यूशन, आपकी गट फीलिंग और आपकी सोल आपको बोल रही है कि ये करो तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। ये यूनिवर्स है जो आपको पुश कर रहे हैं कोई चीज़ करने के लिए। तो गो फॉर this, ये जो भी है आपके लिए बहुत अच्छा है, जो भी आपके दिमाग में ऑलरेडी चल रहा है। यहाँ पे the hermit की एनर्जी है और क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। हर्मिट और क्वीन ऑफ सॉर्ड्स में दोनों में एक चीज़ कॉमन होती है, बहुत ही अलग अलग कार्ड हैं, बहुत ही अलग अलग जॉनर के कार्ड हैं, बट इन दोनों कार्ड्स में एक चीज़ जो सिमिलर होती है वो थॉट्स होते हैं, सोचना, थिंकिंग करना, you know, epiphanies, comprehension, मतलब कि ओके I am sorry, मैं आपको इजी लैंग्वेज में बताती हूँ। यहाँ पे the hermit है, ये हर्मिट भी यहाँ पे बैठ के सोच रहा है अपनी लाइफ के बारे में, अपनी लाइफ को एनालाइज कर रहा है, सोल सर्चिंग जिसे हम बोलते हैं, यहाँ पे हर्मिट वो कर रहा है। मतलब कि जब हम सॉलिट्यूड में रहते हैं, जब हम थोड़ा सा एकांत में रहते हैं और जब हम खुद के साथ बैठते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हैं। कभी देखना कि आप कभी आप वॉक पे जाते हैं, कुछ लोग इंस्टेंटली कुछ लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या बोलना चाहती हूँ, <laughs> कुछ लोगों को शायद समझने में थोड़ा सा टाइम लगे, बट it's more like कि आप कभी वॉक पे जाते हो या फिर आप ड्राइव कर रहे होते हो या फिर आप मेडिटेट कर रहे होते हो, आप नेचर में होते हो, जब आप एकांत अकेले उस पीसफुल स्टेट में रहते हो जहाँ सिर्फ आप अपने साथ होते हो, और um, उस स्टेट में जब आइडियाज़ आते हैं या थॉट्स आते हैं, एपिफनीज होती है, रियलाइजेशंस होते हैं, कुछ चीज़ एकदम से क्लिक करती है कि अरे हाँ इसका मतलब ये है या फिर शायद मुझे ये करना चाहिए। इसका वर्ड जो इंग्लिश में होता है वो एपिफनीज होता है। बहुत ही प्यारा सा वर्ड है एपिफनी होना, एपिफनीज होना, मतलब एकदम से कुछ दिमाग में थॉट आया और वो थॉट भी डिवाइन कई बार हमारे दिमाग में डालते हैं और um, हमारे गार्जियन एंजल स्पिरिट गाइड का थॉट होता है जो हमारे दिमाग में आता है। ये थॉट बहुत ही पॉजिटिव होता है और ये थॉट बहुत ही इंस्पायरिंग होता है, हमें इंस्पायर करता है कि एकदम से आपके दिमाग में बहुत ही पॉजिटिव थॉट आया कि मुझे ये करना चाहिए, ये मेरी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आ, ये एपिफनीज को नोटिस करिए। देखिए मैं आपको एक डिफरेंस बताती हूँ। आपका इंट्यूशन, जब भी आपके गार्जियन एंजल्स आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, डिवाइन आपको कुछ बात बताने की कोशिश करेंगे, जिस भी रिलीजन से हो आप, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप चाहे उन्हें यूनिवर्स बोलते हो, आप कुछ और बोलते हो, गार्जियन एंजल बोलते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो एनर्जी जब आपसे कम्युनिकेट करती है तो वो मैसेज ना आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लगेगा, बहुत ज़्यादा इंस्पायरिंग लगेगा, आप इंस्टेंटली बहुत अच्छा फील करने लगोगे वो बात सोच के, क्योंकि यूनिवर्स कभी भी नेगेटिव, नेगेटिव तरीके से कम्युनिकेट करते ही नहीं है। कभी ऐसा नहीं होता है कि यूनिवर्स आपसे नेगेटिव बातें करेंगे, कि यूनिवर्स आपको बोल देंगे कि तुम्हारी ये जॉब चली जाएगी और आप डरने लग जाओ कि यार मेरी जॉब चली जाएगी।
अब आपकी अगर जॉब जानी भी होगी तो यूनिवर्स आपको ये नहीं बोलेंगे कि आपकी जॉब चली जाएगी, <laughs> यूनिवर्स आपको ये बताएंगे कि आपको और अच्छी जॉब मिलने वाली है। ये एक डिफरेंस होता है। जब भी आप सोचो ना मेरा इंट्यूशन या फिर यूनिवर्स मुझे क्या मैसेज देना चाहते हैं या फिर गार्जियन एंजल्स मुझे क्या मैसेज देना चाहते हैं, तो मैसेज कभी भी डराने वाला नहीं होगा। वो मैसेज ऐसा होगा कि वो आपको हमेशा पॉजिटिव साइड बताएंगे, because positive side he matter करती है उस चीज़ की। और कई बार चीज़ें इसीलिए होती हैं क्योंकि उन चीज़ों में कुछ पॉजिटिविटी होती है, रीज़न होते हैं उन चीज़ों के होने के। तो यहाँ पे कुछ एपिफनीज हो रही हैं आपको अगले कुछ दिनों में, कुछ रियलाइजेशंस हो रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत से रियलाइजेशंस होंगे, बहुत ही पीसफुल रियलाइजेशंस होंगे। तो जब भी, अम, अकेले रहें, एकांत में बैठें, सॉलिट्यूड में बैठें, तो दिमाग कुछ मैसेज देगा, वो मैसेज डिवाइन की तरफ से होगा और उस पर एक्ट करना है। अक्सर ही मैसेज बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशनल होते हैं, इंस्पायर करते हैं आपको वो चीज़ करने को। और जब वो चीज़ इंस-, अ, इंस्पायर करती है ना होने को, वही उसका सही टाइम भी होता है होने का। और मैं ये दूसरे, अ, लोगों से रिलेटेड, अ, नहीं बोल रही हूँ आपको कि कु-, दूसरों, दूसरों को फ़ोन करके कुछ बता, बोल दें कि मुझे इंस्पिरेशन आया तो मैं I love you बोलने का, तो मैंने तुम्हें I love you बोल दिया। Not like that, it's more like कि, अ, जैसे जब मुझे ये चैनल शुरू करना था तो मेरे दिमाग में बस एक थॉट आया था कि ठीक है मुझे यूट्यूब चैनल शुरू करना चाहिए, बट मैंने नहीं किया। फिर छः महीने बीत गए, आठ महीने बीत गए, एक साल बीत गए, फिर वापस से वो थॉट आने लग गया। फिर वो धीरे धीरे थॉट एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंस्पिरेशन में चेंज हो गया कि जब भी मुझे वो थॉट आता तो मैं एक्साइटेड हो जाती थी कि हाँ मुझे ये करना है, अब तो मुझे करना ही है। तो वो इंस्पिरेशन पे एक्ट करिएगा, चाहे वो इंस्पिरेशन कोई आर्ट क्रिएट करने का हो, चाहे वो इंस्पिरेशन कोई करियर चॉइसेस का हो, चाहे वो इंस्पिरेशन ये हो कि मुझे बाहर कॉफ़ी पीने जाना है, मुझे किसी और शहर में जाना है, मुझे ट्रैवल करना है। जब भी आप इन इंस्पिरेशन को, ये छोटी-छोटी से एपिफनीज को फॉलो करेंगे ना, तो आपकी लाइफ बहुत ही प्यारे प्यारे से टर्न लेगी। Because, um, life का सबसे बड़ा फैक्ट ये है aries कि हम कितनी भी कोशिश कर लें, हम उतना अच्छा नहीं सोचते, सोच सकते हैं जितना डिवाइन हमारे लिए अच्छा सोच सकते हैं। आपकी लाइफ में कई सारी अनएक्सपेक्टेड अच्छी चीज़ें हुई होंगी, उन चीज़ों को याद करिए। आपने शायद सोचा भी नहीं होगा और वो अच्छी चीज़ें हुई होंगी, भले वो पाँच साल पहले हुई हो, दस साल पहले हुई हो, एक साल पहले हुई हो, you know. तो कई बार ये इंस्पिरेशन जो आते हैं वो डिवाइन का हमारे लिए प्लान होता है। ओ my God, मैं कैरिड अवे हो जाती हूँ, राइट? यस, मैं कैरिड अवे हो जाती हूँ। हम्म। अब देखिए यहाँ पे एक साइड तो आप, यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज है, स्ट्रॉन्ग मैसेज है Aries, नाइन ऑफ सॉर्ड्स है और एट ऑफ कप्स है। यहाँ पे पहले तो दिख रहा है कि कमिंग डेज़ में आप किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हो, किसी चीज़ का डर है फ्यूचर में, किसी चीज़ का डर है, डर है शायद कि जो चीज़ आप चाह रहे हैं वो चीज़ नहीं होगी, मेरा करियर नहीं बना तो, पैसे नहीं आए तो, रिलेशनशिप नहीं हुआ, शादी नहीं हुई, दिस एंड that, जो भी डर है ना उस डर से निकल निकलिए। वो बिल्कुल ये दिस इज़ समथिंग कि जितनी ख़राब सिचुएशन नहीं है जितना ख़राब उस, उस आप उस सिचुएशन को लेके सोच रहे हैं। मतलब कि सिचुएशन बुरी नहीं है जितना बुरा आप उसे अपने दिमाग में बना रहे हैं। वो प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है जितना बड़ा आप उस प्रॉब्लम को बना रहे हैं। ये आपका दिमाग, अ, याद रखिएगा मेरी बात को, आपका दिमाग ओवर थिंक करने की कोशिश करेगा कुछ दिनों बाद, और, अ, या फिर अभी भी हो सकता है कर रहा हो। तो अपने दिमाग को बोलना कि शांत हो जाओ, सब अच्छा होगा, ठीक है, सब अच्छा होगा। थोड़ा सा ना एफर्ट लगाना पड़ता है पॉजिटिविटी के लिए, हमेशा पॉजि-, पॉजिटिविटी ऐसी आ नहीं जाती है, कई बार खुद को फोर्स करना पड़ता है पॉजिटिव रहने के लिए। और यहाँ पे आपका दिमाग आप, अ, ट्रिक्स खेलते हुए दिख रहा है, आपके, आपके साथ में कोई ट्रिक खेल रहा है aries, तो इसकी दिमाग की ट्रिक में नहीं आना है आपको। ओके, दिमाग कैसे काम करता है और नेगेटिव थिंकिंग, ओवर थिंकिंग के बारे में हमने बहुत सारे डिस्कशंस किए हैं October के मंथ में, जब हमने October की ओवरऑल लाइफ की Prediction की थी। मतलब सारे वीडियोस जो येलो थंबनेल वाले हैं उसमें हमने, अम, ब्लॉकेजेस वाले सेक्शन में ये सब चीज़ों को बहुत ही प्रिसाइसली, बहुत ही, अम, डीप में डिस्कस किया है। तो अगर आप किसी भी साइन का वीडियो उठाएंगे जो येलो थंबनेल वाला October का वीडियो है, उसमें किसी भी साइन के, ज़रूरी नहीं है आप aries देखो, आप कोई भी साइन उठाना, उसके ब्लॉकेजेस वाले पार्ट में जाना, उसमें ऑलमोस्ट हर एक साइन में हमने डिस्कस किया है कि नेगेटिव थिंकिंग से कैसे बाहर निकलते हैं और ये सारी चीज़ें। इसीलिए मैं इस कार्ड को लेके बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जा रही हूँ क्योंकि हमने रिसेंटली ये सारी चीज़ें डिस्कस की है। बट येस, आपका दिमाग यहाँ पे गेम्स खेल सकता है आपके साथ में और उस गेम्स में बिल्कुल भी नहीं आना है। ओके, अब कुछ यूनिवर्स के मैसेजेस देखते हैं आपके लिए। Oopsie, oopsie, ooh. Mm-mm, confrontation, okay, opposition, opposition से डरना नहीं है लाइफ में। अगर, um, अगर कोई इंसान आपके ख़िलाफ़ है, अगर कोई इंसान आपसे लड़ने की कोशिश कर रहा है तो उससे लड़ने की ज़रूरत नहीं है। इट्स मोर लाइक कि नेगेटिव एनर्जी को जितना हो सकता है उतना अवॉइड करें, बट जितने नेगेटिव लोग हैं जितना हो सकता है उतना अवॉइड करें। बट जब बात, बात आपके सेल्फ रिस्पेक्ट पे आती है या फिर आपके हक पे आती है तब ज़रूर सामने वाले को कन्फ्रंट करें। ओके, मतलब कि किसी से लड़ना नहीं है, जितना हो सके कोशिश करो नेगेटिव एनर्जी को इग्नोर करने की, बट जब बात आती है हमारे राइट पे, कोई हमारी स्पेस में आ जाता है, कोई हमारे राइट को हमसे छीनने की कोशिश करता है, हमारे हक को हमसे छीनने की कोशिश करता है, हमें डिसरिस्पेक्ट करता है, हमारे काम ख़राब करने की कोशिश करता है, तो हमेशा अपना स्टैंड लेना है, हमेशा अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ऊपर रखना है आपको। Aries कन्फ्रंटेशन बता रहे हैं कि कुछ कन्फ्रंटेशन हो सकते हैं लाइफ में, हो सकता है कि कोई इंसान आपको परेशान करने की कोशिश करे, आपके काम में टांग अड़ाने की कोशिश करे, कन्फ्रंट करिए, बिल्कुल आपको लड़ना है जब आपको लड़ने की ज़रूरत है। बट ये कार्ड ये भी बोलता है कि चूज़ your battles wisely, मतलब कि कौन सी लड़ाई लड़नी है लाइफ में उसे बहुत ही अच्छे से चूज़ करें। सारी लड़ाइयाँ लड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई पर्सन है जो आपके बारे में कुछ गलत बोल रहा है, अगर कोई पर्सन है जो आपके बारे में गॉसिप कर रहा है, तो अगर उस पर्सन से आपका कोई लेना देना नहीं है तो इग्नोर कर दें, आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर उस पर्सन के आपके बारे में कुछ गलत बात करने से आपकी लाइफ में पर्सनली कुछ इफ़ेक्ट नहीं पड़ रहा है तो डिस्टेंस बना ले ऐसी एनर्जी से। बट अगर कोई आपके ही एरिया में आके, <laughs> आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, किसी कोई अगर आपको यहाँ पे डिसरिस्पेक्ट की करने की कोशिश करे या फिर ओके, मैं समझा चुकी हूँ ऑलरेडी, तो उस बैटल को चूज़ करें, मतलब अननेसेसरी लड़ाइयों से बचें, बट वो लड़ाइयाँ लड़ें जो आपके हक के लिए हों। ओके, उसके बाद में है बैलेंस। लाइफ में बैलेंस बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये हमने सेवन ऑफ कप्स से भी दिख रहा देखा था। ओ my god, I started fumbling क्योंकि इतनी देर से मैं बोल रही हूँ। सो बैलेंस um, बनाने की ज़रूरत इसीलिए है क्योंकि एनर्जी बहुत ज़्यादा स्कैटर्ड दिख रही है, एक जगह पे फोकस नहीं दिख रहा है, तो बैलेंस बनाए, बहुत ज़्यादा जग, जगलिंग ना करें, एक बैलेंस लेके लाइफ में चलें। ऐसा नहीं कि लव लाइफ के बारे में सोच रहे हैं तो बस पूरा ध्यान वहीं पर है कि उस पर्सन का फ़ोन कब आएगा, नहीं, अपने आप पे भी फोकस करें, अपने करियर पे भी फोकस करें। अगेन ये सेम बातें हैं जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो बहुत ज़्यादा हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। बट यूनिवर्स का बड़ा मैसेज है कि एक बैलेंस बना के चलिए लाइफ में, कैरिड अवे मत हो जाइए एक ही चीज़ के पीछे। ओके, उसके बाद में है पार्टनरशिप। किसी से बहुत ही बढ़िया तरीके से कोलैबोरेशन होते हुए दिख रहा है, कोई पर्सन हो सकता है आपकी लाइफ में। बाय the way मुझे यहाँ पे जेमिनाई, लिब्रा और एक्वेरियस की बहुत ही स्ट्रॉन्ग एनर्जी दिख दिखी थी। I don't know कैसे स्किप हो गया आपको बताना। तो यहाँ पे मिथुन राशि है, तुला राशि है और कुंभ राशि है, तो हो सकता है ये पर्सन कोई इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करे आपकी लाइफ में। और यहाँ पे पार्टनरशिप भी दिख रहा है, कुछ बहुत ही ब्यूटीफुल से, बहुत ही प्यारे से लोग आपकी लाइफ में दिख रहे हैं, चाहे वो लोग आपके पेरेंट्स हो, आपके फ्रेंड्स हो, आपके स्पाउस हो, या फिर अगेन क्योंकि एक मेंटोर वाली, गुरु वाली एनर्जी भी दिखी थी तो वो भी पार्टनरशिप, कोई पार्टनरशिप दिख रही है, कोई बहुत ही प्यारा सा रिलेशन दिख रहा है जिसे आप कमिंग डेज में बहुत ज़्यादा चेरिश करने वाले हैं aries. उसके बाद है alliance. Oh my god, okay okay, partnership और alliance basically it's one and the same thing. Team work करते हुए दिख रहे हैं आप, किसी के साथ काम करते हुए दिख रहे हैं, किसी के साथ कोलैबोरेट करते हुए दिख रहे हैं, कोई लोग दिख रहे हैं जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके करियर में या फिर आपकी पर्सनल लाइफ में। उसके बाद हमारे पास कार्ड है रिसोर्सेज का। रिसोर्सेज कार्ड ये बता रहा है aries कि um, मुझे क्यों हो रही है खुशी याद आ, सोच के इस कार्ड के बारे में, because मैंने लास्ट टाइम एक एग्जांपल दिया था बहुत ही वियर्ड सा इस कार्ड को लेके। रिसोर्सेज ये बता रहा है कि आपको जो भी चीज़ें चाहिए लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए वो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, यूनिवर्स आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको बस अपनी तरफ से एक्शन लेना है। जैसे अगर आपकी एग्ज़ाम आने वाली है तो आपको बुक्स भी मिल जाएंगी, आपको पढ़ाई के लिए कंफर्टेबल स्पेस भी मिल जाएगी, आपको पढ़ाई करते करते कुछ स्नैक्स खाने का मन हो तो वो भी मिल जाएगा, आपको नोटबुक भी मिल जाएगी, आपको पेन भी मिल जाएगा, सारी चीज़ प्रोवाइड हो जाएगी। अब आपको बस पढ़ाई करनी है। <laughs> समझ रहे हो आप मैं क्या बोलना चाह रही हूँ? जैसे आपकी लाइफ में गोल है कि आपको चाय बनाना है तो आपको दूध भी मिल जाएगा, आपको चाय पत्ती भी मिल जाएगी, आपको अदरक भी मिल जाएगी और आपको इलायची भी मिल जाएगी, आपको बेजल भी मिल जाएगी अगर आपको बेजल पसंद है अपनी चाय में तो। अब मेरा चाय पीने का मन हो रहा है, ओके। I don't know ये आपके लिए ही कार्ड आया था पिछली बार या किसी और साइन के लिए आया था, बट आप समझ गए ना। तो आपको जो भी करना है उसके लिए यूनिवर्स आपको सारी रिसोर्सेज प्रोवाइड कर देंगे, आपको बस एक्शन लेना है। तो जो भी चीज़ आप सक्सेस होने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए अगले कुछ दिनों में फॉर श्योर आपको मिल जाएगा या फिर ऑलरेडी आपके पास होगा, आपको बस अपनी साइड से एक्शन लेना है, राइट। कुछ और मैसेजेस लेते हैं फिर आपकी रीडिंग को एंड करेंगे। और इस रीडिंग से कोई भी वैल्यू मिली हो तो you know the drill, like कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because मुझे भी आपसे इक्वल गिव एंड टेक चाहिए। <laughs> Okay, affirmation for growth, affirmations बोलिए अपनी aries. अगेन ये रिमाइंडर है, अगेन हमने पिछले वीडियोस में इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशंस किए हैं। अपनी अफर्मेशंस बोलिए प्लीज़, अपनी अफर्मेशंस बोलिए, पॉजिटिव बातें बोलिए खुद से। मेडिटेशन के लिए बोला जा रहा है आपको पाँच मिनट करना हो या दस मिनट करना हो मेडिटेशन या पंद्रह मिनट करना हो, I don't care, बस प्लीज़ डेली मेडिटेशन करिए। ऑनलाइन।
बहुत सारे वीडियोस हैं हिंदी उर्दू में, इंग्लिश में, हर एक लैंग्वेज में। आप डालोगे दस मिनट का गाइडेड मेडिटेशन तो दस मिनट का गाइडेड मेडिटेशन आपको मिल जाएगा। अपने हेडफोन्स लगाइए, एक एकांत जगह में बैठिए और जो उस मेडिटेशन में कहा जा रहा है उसको फॉलो करिए। ओके, धीरे धीरे पाँच दस पंद्रह दिन करेंगे तो समझ में आने लग जाएगा और इजी हो जाएगा मेडिटेशन करना। पाँच मिनट करें चाहे दस मिनट करें, प्लीज़ मेडिटेशन करें। मेडि-, मेडिटेशन आपका सुपर पावर है। मेडिटेशन बहुत ही मैजिकल होता है। मैं सबसे दुनिया की सबसे बड़ी ब्रांड एम्बेसडर हूँ मेडिटेशन के लिए <laughs> because meditation से अगर आप स्टडीज़ कर रहे हो तो आपकी पढ़ाई में भी बहुत अच्छा फोकस होता है। मेडिटेशन करने से आपके मैनिफेस्टेशंस भी बहुत जल्दी आते हैं, because जब आप दस मिनट का भी मेडिटेशन कर रहे हो और उसमें से एक सेकेंड भी आपकी एनर्जीज़ ने वो हायर लेवल का वाइब्रेशन टच कर लिया तो हायर लेवल के वा-, वाइब्रेशन की चीज़ें, मतलब अच्छी चीज़ें, अबंडेंस, अम, अट्रैक्ट करना ईजी हो, हो, हो जाता है। ओ गॉड, मैं कितना फंबल करूँगी। तो प्लीज़ मेडिटेशन करिए, मेडिटेशन आपका सुपर पावर है और कम से कम हज़ार चीज़ें मैं बता सकती हूँ जो मेडिटेशन से बेटर होती हैं लाइफ में। तो आपकी पचास परसेंट प्रॉब्लम्स चली जाएंगी अगर आप मेडिटेशन डेली करेंगे तो। ओके, तो इससे ज़्यादा अब मैं और क्या ही बोल सकती हूँ आपको। सन एंड स्टार्स बहुत ही एक्साइटिंग टाइम आपकी लाइफ में आ रहा है, उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। लाइफ बहुत ही अच्छी लगने वाली है, लाइफ एक्साइटिंग लगने वाली है। कुछ नया आप एक्सप्लोर कर रहे हो और कुछ नया आप करते हुए दिख रहे हो, और नहीं कर रहे हो तो यहाँ पे मैसेज है कि करिए। ओके, कुछ नया करिए, कुछ लाइफ में एक्साइटिंग करिए, नए लोगों से बातें करिए। ज़रूरी नहीं है कि नए लोगों से रिलेशनशिप के लिए ही बातें करें, नए एक्सपीरियंसेस के लिए बातें करें, किसी नई जगह पे घूमने जाएं, कुछ नया सीखें, किसी नई चीज़ में इंटरेस्ट लें, एनर्जीज़ को थोड़ा सा शेक अप करें। A cleansing body and spirit, अपने माइंड, बॉडी और सोल को क्लेंस करने की ज़रूरत है, एक रीस्टार्ट करने की ज़रूरत है लाइफ में। Okay, I think I said enough. तो इस नोट पे हम रीडिंग को एंड करते हैं और अपना प्लीज़ बहुत बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा खुश रहिए और, uh, take good care of yourself. Hit the like button. <laughs> I am being so greedy right now. Oh my god, bye my dear Aries, I will see you next time.